हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya mishra ki Rasoi में। तो आज की रेसिपी क्या है आप लोग देखिएगा और अगर पसंद आती है तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो।
ये देखिए गाइस, आज हम ऐसी चीज़ बनाने वाले हैं जिनको बच्चे बिल्कुल नहीं खाते हैं, जिस चीज़ को तो बहुत अमेजिंग तरीके से बनाएंगे। जैसे आज हम बनाएंगे, अगर आपने वैसे बनाया ना तो सच में बच्चों को बहुत बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो ये देख सकते हैं आज हम बनाने जा रहे हैं कद्दू की, आप सब्जी कह सकते हैं या दाल कह सकते हैं, जो भी कह सकते हैं। अभी देखिएगा बच्चे बहुत प्रेम से खाएंगे इस चीज़ को। तो जैसे हमारे घर में हम बनाते हैं बस उसी तरह से बनाएंगे। तो देख सकते हैं ये प्याज ये ले लिया, टमाटर और हरी मिर्च, इसको चॉप कर लेंगे बारीक, ये देख सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे प्याज, तो इसको भी हम चॉप करेंगे। तो ये देखिए बारीक चॉप कर लेंगे क्योंकि इसमें हमें बारीक चाहिए चॉप, ये देख सकते हैं। इस तरह से गाइस आप बनाएंगे ना तो कद्दू की सब्जी बच्चे एकदम मांग मांग कर खाएंगे, बिल्कुल मतलब बचेगी नहीं आपके लिए, इतनी अच्छी टेस्टी बनती है सब्जी। और ये देखिए सारा कुछ हमने चॉप कर लिया है। अभी अपने कद्दू ले लेंगे, इसको क्या करेंगे हम कट कर लेंगे इस तरह से। देखिए इसके लिए आपको कद्दू सॉफ्ट ही लेना है, अगर आपका कद्दू हार्ड है तो आपको छिलके छीलने पड़ेंगे, मगर कद्दू हमारा हार्ड नहीं था इस वजह से हमने छिलके सहित ले लिया है। ये ले ली है चने की दाल, क्योंकि आप लोगों को पता है चने की दाल बहुत ज़्यादा पौष्टिक होती है। तो चने की दाल ले लिए, धो के मतलब ले लिया है चने की दाल और कद्दू को। और अब देखिए अपने कुकर में हमने एक लैडल भर करके डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल। देखिए ये सारी चीज़ें आप मस्टर्ड ऑयल में ही बनाइएगा, ज़्यादा टेस्टी बनती हैं। तो इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। आप डाल देंगे इसमें ज़ीरा, अच्छे से तड़कने देंगे और हींग डाल देंगे इसमें। अब प्याज डाल देंगे अपना, भून लेंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको प्याज को अच्छे से ब्राउन करना है, हल्का सा नहीं पकाना है, बढ़िया से ब्राउन हो जाए इतना पकाना है। तो ये देखिए अच्छे से ब्राउन हो रहा है प्याज, प्याज हमारा। देखिए अगर आप लहसुन खाते हो तो इस जगह पर लहसुन भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुका है, आप टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करने के बाद अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर एक स्पून, धनिया पाउडर एक स्पून, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि मसाले हमारे जले नहीं। ये डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। देखिए हम तीखा नहीं कर रहे हैं, जैसा कि आप लोगों को पता है बच्चों, बच्चे को तीखा मना है, इस वजह से ज़्यादा तीखा नहीं कर रहे हैं। तो ये देखिए अब इसे क्या करेंगे ना, इसे हम नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। तो हम यहीं पर नमक ऐड कर देंगे ताकि अच्छे से हमारे जो टमाटर हैं अच्छे से कुक हो जाएं, क्योंकि टमाटर को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो देखिए इस तरह से ढक कर अच्छे से पका लेंगे। आप मसाले देख सकते हैं कितने अच्छे से कुक हो चुके हैं कि ऑयल पूरा मसाले के ऊपर दिख रहा है और मसाले का कलर देख सकते हैं, टेक्सचर देख सकते हैं कितना अच्छा आया हुआ है। तो इस मसाले को भूनने का प्रोसेस बिल्कुल धीमी फ्लेम पर करना है। और आप क्या करेंगे, कद्दू ऐड करेंगे।
अब कद्दू को हम अच्छे से फ्राई करेंगे, ठीक है? और इसमें दाल भी ऐड कर देंगे साथ कद्दू। देखिए अभी इसमें आप डालते समय आपको लगेगा कि पानी गिर रहा है, तो आपको इतना फ्राई करना है कि कद्दू और दाल का पानी जो है वो अच्छे से सूख जाए, क्योंकि फ्राई करने से इसमें जो स्मेल आएगी, महक आएगी सौंधी सौंधी सी, वो बहुत अच्छी लगती है। तो अब इसमें हम डाल देंगे, देखिए हमने पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लिया था और अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो हमने दो ग्लास भर के पानी डाला हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं ग्रेवी, क्योंकि कुछ लोगों को सब्जी पसंद होती है, सब्जी की तरह खाना पसंद होता है, यानी कुछ लोग चपाती के साथ खाते हैं, कुछ लोग रोटी के साथ, उसके साथ चावल के साथ खाते हैं। तो जैसी आपको ग्रेवी चाहिए वैसा कर लीजिएगा। आप देखिए इसे हमने पाँच से छः सीटियाँ दे करके पका लिया अच्छे से। अभी देखिए आपको कद्दू खड़ा खड़ा साबुत दिख रहा होगा, मगर अभी देखिएगा कद्दू एकदम से गायब हो जाएगा। तो ये देखिए हम ले लेंगे पोटैटो मैशर, इससे मैश कर देंगे। इसीलिए हमने बोला था कद्दू को सॉफ्ट लेने के लिए, अगर आपका कद्दू हार्ड होगा तो वो गलेगा नहीं अच्छे से, बच्चों को दिखेगा। तो जब बच्चों को कद्दू दिखेगा ही नहीं तो बच्चे ना नुकुर क्यों करेंगे, वो आसानी से खा लेंगे। तो ये इस तरह से आप बना कर देखिए, कद्दू की सब्जी आप कह सकते हो उसको, कद्दू की दाल कह सकते हो आपको। तो जिन बच्चों को सब्जी खाना पसंद है तो वो भी आसानी से खाएंगे। क्यों? क्योंकि ये सब्जी की ही टेक्सचर में आ चुका है। अब इसका हम बनाएंगे छौंक, तो बहुत टेस्टी बनेगा। तो ये देख सकते हैं काली मिर्चें ले ली हैं, दो लौंग ले ली हैं, ले लिया दालचीनी का टुकड़ा। तो ये सारी चीज़ें हम देखिए एक स्पून ले लिया है धनिया। अब इनको हम दरदरा कूट लेंगे। ये देखिए इस तरह से कूटने के बाद जो साबुत मसाले ये ऐड करोगे ना, उसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। तो देख सकते हैं धनिया और काली मिर्च सारे अच्छे से कूट गया है, ये देख सकते हैं। और अब हम क्या लेंगे, ऑयल डालेंगे। तो ये देख सकते हैं ऑयल, अभी जीरा डाल देंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे हींग, तेज पत्ता। ये देखिए साबुत मसाला जो हमने कूट कर रखा था दालचीनी वगैरह का, दालचीनी है, लौंग है, काली मिर्च है, धनिया है, इनको आप डाल देंगे। मिर्च मिर्च लास्ट में डालनी है। अब एक क्या डाल देंगे ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे कि कलर थोड़ा सा अच्छा आ जाएगा। तेज पत्ता, ये सारी चीज़ें आप अच्छे से भून लेंगे। देखिए तो ये देखिए जो हमने साबुत मसाले ये डालने हैं ना, इस तरह से फ्राई करके डालेंगे तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट और बहुत अच्छी खुशबू आएगी, जो कि बच्चे बहुत अच्छे से मांगेंगे। और ये मसाला आप किसी भी सब्जी में आप डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगा। यानी धनिया, काली मिर्च, लौंग और दालचीनी का टुकड़ा, इनको कूट कर डाल दीजिए। अगर भी हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करिएगा।